मिडिलीस्ट में इरान, हमास, हिजबुला, यमन का हूती, सीरिया और इराक के प्रतिरोधी समू इसरायल के खिलाफ मोर्चा बंदी में लगे हुए हैं और इन सभी गुटों की अगुआई इरान कर रहा है इरान मिडिलीस्ट की सूपर पावर बनना चाहता है जिसकी राह में इसरायल और साओधी अरब सबसे बड़ा रोड़ा है लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि इसरायल विरोधियों की लिस्ट में तुर्की का नाम भी जुड़ गया है क्योंकि तुर्की शुरुआत से ही गाजा युद्ध को लेकर इसरायल के खिलाफ और अब उसके भीतर इसरायल विरोधी आवाज और जादा तेज हो रही है दरसल तुर्की के जाने माने 90 साल के इसलामी नियाविद और राश्रुपती तैयप एर्दोगन की तरफ से फत्वा जारी करने वाले हायरेतिन कारमान ने एक बहुत बड़ा ऐलाम किया है उन्होंने कहा है कि इसरायल को रोकने के लिए तुर्की को अब परमाडू हत्यार हासिल करना चाहिए परमाडू ताकत से ही इसरायल की आक्रमक्ता को रोका जा सकता है करमान ने इसलामी अख़बार येनी सफाग डेली में एक लेख लिखा है जिसमें उन्होंने कहा है कि या तो इसलामी दुनिया को एकजुट होकर चीन और रूस का सहयोग करना चाहिए या तुर्की को परमाडु हत्यार हासिल करने की दिशा में आगे बढ़ना चाहिए उन्होंने दलील दी है कि इस संधी के तहट परमाडु शक्तियों को मानिता दी गई है जो अपनिवेशिक हैं ये अपनी सैने ताकत के बल पर अपने शोशण को बनाये रखना चाहती है यदि जिन देशों का इन्होंने शोशड किया है वो परमाडु हत्यार हासिल कर लें तो वो फिर उन देशों का उत्पीडन नहीं कर पाएंगे आपको बता दे कि कारामाल साल 1995 में इसरायल और फिलिस्तीन के दौरे पर गये थे यहुदी पश्चिम की मदद से अपने इसी लक्ष में आगे बढ़ रहे हैं उनके इस लक्ष का मकसद ग्रेटर इसरायल को तुर्की के दक्षिण पूर्व इलाके में विस्तार करना है लेकिन इस सब के बीच तुर्की के राश्रपती एर्दोगन ने एक चन सभा में दावा किया कि इसरायल तुर्की को जमीन को खड़तना चाहता है एर्दोगन ने इस से पहले पहली बार सारवजनिक रूप से 10 नवंबर 2023 को एक चन सभा में कहा था कि पूरी दुनिया के सामने एक तबाही मानवता के खिलाफ अपराद खटित हो रहा है हजारों सालों से फिलिस्तिनी लोगों की जमीन पर कबजा करके ऐसा देश बनाया जिसका इतिहास सिर्फ 75 साल पुराना है इसे संतुष न होकर वे परमाडू हत्यारों का इस्तमाल करने की धमकी भी दे रहे हैं जिसमें हमारे देश को उनके ग्रेटर इसरायल में शामिल करना और अपनी टेकनोलोजी में स्रेश्टा और उटपीडन के साथ हमारे धैर की परिक्षा लेना शामिल है और इसके बाद एर्दोगन ने 11 नमबर 2020 को साओधी अरब के रियाद में सैयुक्त इसलामिक अरब सम्मेलन में भी इसी तरह का बयान दिया था गौर्द करने वाली बात ये है कि तुर्की खुले तोर पर हमास से जड़ा हुआ है हमास को अमेरिका और यूरोपिय संग ने आतंकी संगठन खोशित कर रहा था वहीं तुर्की ने कई बार हमास के नेताओं की अपनी मेजबानी की है साथ ही उसे सैने मदद, फंडिंग और कुछ मामलों में हमास के तदस्यों को नागरिकता तक दी है और तुर्की के राश्रुपती तयब अर्दगन ने हमास के लड़ाकों का भी बचाफ किया है अर्दगन ने उन्हें मुझाएद्दीन का नाम दिया है जो अपनी जमीन के आजादी की लड़ाई लड़ रहे है